ठीक है, तो देखो क्या सज, ये दो जो स्ट्रक्चर है ये किसके, ये क्या बोल रहे थे हम लोग, किसके हो सकते हैं, अट्रोपिक एसिड के। तो इन दोनों में से देखो जब भी वन, जो वन कंपाउंड है ये वाला, अगर इसका हम लोग क्या करते हैं, इसका अगर ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये वाला, इसका ऑक्सीडेशन जब किया जाएगा तो है ना एक कंपाउंड मिलता है जो कि सिमिलर है सिनेमिक एसिड के, या उसको आप बोल सकते हैं बेंजोल्डिहाइड के। ठीक है, मतलब जो वन है अगर उसका ऑक्सीडेशन करेंगे तो एक वेल नोन कंपाउंड मिलता है सिनेमिक एसिड और बेंजोल्डिहाइड जो कि नोन है। ठीक है, वो कंपाउंड क्योंकि नोन है इसलिए क्या बोला गया कि ये जो है ये हमारा एट्रोपिक एसिड नहीं हो सकता। तो ये जो है सेकंड वाला आपका, ये क्या है हमारा अट्रोपिक एसिड जो कि फर्दर ऑक्सीडेशन पे क्या देगा, फिनिल ग्लाइको ग्लाइऑक्सिलिक एसिड देगा। ठीक है, ये क्या है हमारा अट्रोपिक एसिड है सेकंड वाला। ये सजेस्ट किया कि मे बी सेकंड वाला जो है अट्रोपिक एसिड है जिसका फर्दर ऑक्सीडेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, फिनिल ग्लाइऑक्सिक एसिड। ठीक है, अब ये किसका स्ट्रक्चर हुआ, अट्रोपिक एसिड। हमें क्या चाहिए, ट्रॉपिक एसिड। तो हमने ट्रॉपिक एसिड का क्या किया था, हीट किया था, तो वहाँ से एक वाटर मॉलिक्यूल मतलब डिहाइड्रेशन। अब क्या होगा, अगर हमें अट्रोपिक एसिड का फॉर्मूला मिल गया, अब अगर अट्रोपिक एसिड का हम लोग क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे। ठीक है, हाइड्रोलिसिस करेंगे तो उसके बेसिस पे देखो हमें क्या मिलेगा, ट्रॉपिक एसिड। तो क्या देखा गया, ये जो कंपाउंड है अट्रोपिक एसिड, इसका जब भी हम हाइड्रोलिसिस करेंगे तो इसके बेसिस पे और दो कंपाउंड पॉसिबल है, एक तो ये थ्री या फोर, मतलब हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपका ये जो ऊपर ग्रुप रहेगा, एक, एक के इसमें क्या होगा, इस कंपाउंड में एच उसके पास गया है, ओ एच ने नीचे से अटैक किया है। इस कंपाउंड में क्या हुआ है, एच ने नीचे से अटैक किया है और O H C H two के पास गया, तो थ्री और फोर दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती है। अब ये जो पॉसिबिलिटी है मतलब ट्रोपिक एसिड थ्री है या फोर है, ये किसके बेसिस पे हम लोग प्रूव कर सकते हैं, on the basis of their synthesis. अब हम लोग सिंथेसिस के बेसिस पे प्रूव कर सकते हैं कि हमारा स्ट्रक्चर थ्री है कि फोर है। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग, देखो जो ब्लिक है, ब्लिक जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है हमारा ट्रॉपिक एसिड सिंथेसाइज किया था, तो वो सिंथेसिस देख लेते हैं। उन्होंने क्या लिया, फिनिल एसिटिक एसिड लिया। क्या लिया, फिनिल एसिटिक एसिड। इसको किसके साथ रिएक्ट किया, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ये क्या है हमारा, isopropyl magnesium chloride means R M G X है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ जब रिएक्शन किया तो हमें क्या मिलता है, वहाँ फिनोलेट मिल रहा है, मतलब एडिशन रिएक्शन शो कर रहा है। तो जो ये फिनोलेट मिला, इसको अगर फर्दर इसका क्या करेंगे, इसको फर्दर किसके साथ रिएक्ट किया गया, फॉर्मल्डिहाइड के साथ, और उसका एसिड हाइड्रोलिसिस किया गया, तो हमें क्या मिलता है, ये वाला कंपाउंड। ठीक है, हमें क्या मिला, ये कंपाउंड। तो इससे क्या प्रूव होता है कि जो हमारा ट्रोपिक एसिड है उसका फॉर्मूला ये है, मतलब कौन सा वाला है, फोर वाला है। इसके बेसिस पे जो हमारा ट्रॉपिक एसिड का फॉर्मूला है वो ये है, ये नहीं है। ठीक है, तो ये किससे प्रूव हो गया, हमारे जो ट्रॉपिक एसिड है उसके सिंथेसिस से। ठीक है, तो यहाँ जो है हमारा अट्रोपिक जो हमारा atropine है उसका एक पोर्शन कंप्लीट होता है। उसके बाद हम जब भी हमने जब क्या देखा कि जब हम atropine का atropine का क्या हो रहा है, हाइड्रोलिसिस हो रहा है, तो क्या मिला, ट्रोपिन मिला और ट्रोपिक एसिड। तो ट्रोपिक एसिड का तो हमने देख लिया, अब किसके बारे में देखना पड़ेगा हमें, ट्रोपिन के बारे में। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन ऑफ ट्रोपिन। तो ट्रोपिन का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, C eight H fifteen N O. Tropine का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, C eight H fifteen N O. तो और इसके डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट कितना है इसमें, टू। ठीक है, तो इसके बेसिस पे क्या देखा गया कि जो हमारा ट्रोपिन है वो क्या है, सेकेंडरी अल्कोहल है जिसमें कि टर्शरी नाइट्रोजन प्रेजेंट है, और वो भी कौन से फॉर्म में प्रेजेंट है, एन सी एच थ्री। ठीक है, कौन से फॉर्म में, एन मतलब नाइट्रोजन को क्या अटैच है, C H three group, methyl group. ठीक है, ये कैसे देखते हैं, देखो जो हमारा ट्रोपिन है, ये जो हमारा ट्रोपिन है वो एडिशन प्रोडक्ट दे रहा है C eight H fifteen N O dot C H three, ठीक है, प्लस और ये माइनस। तो ये कब मिला, जब हमने ट्रोपिन का किसके साथ रिएक्शन किया, मिथिल आयोडाइड के साथ रिएक्शन किया, तो क्या, क्या हो रहा है वहाँ, मल, एक मॉलिक्यूल ऑफ मिथिल आयोडाइड मिलता है। ठीक है, जब उसको हाइड्रोआयोडिक एसिड के साथ हीट करते हैं तो इसके बेसिस पे क्या पता चलता है कि जो टर्शरी नाइट्रोजन प्रेजेंट है, जो एन प्रेजेंट है हमारे ट्रोपिन में, वो कैसा है, टर्शरी है, और जो सी एच थ्री ग्रुप है वो किससे के साथ अटैच है, वो टर्शरी नाइट्रोजन के साथ। ठीक है, उसके बाद जो है लैडनबर्ग नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या देखा कि जब हम ट्रोपिन का रिएक्शन करेंगे हाइड्रोआयोडिक एसिड के साथ तो क्या मिलेगा, ट्रोपिन आयोडाइड। ट्रोपिन आयोडाइड जो इसका फर्दर क्या होगा, जिसका फर्दर रिएक्शन हो रहा है, ये क्या हो रहा है, एच मतलब यहाँ क्या हो रहा है, जिसका फर्दर, ठीक है, तो देखो ट्रोपिन आयोडाइड का क्या हो रहा है, यहाँ रिडक्शन हो रहा है, तो ट्रोपिन आयोडाइड का रिडक्शन होने पे क्या मिला, डाईहाइड्रोट्रोपिडीन। क्या मिला, Dihydrotropidine which on further reaction with H C L जिसका फर्दर किसके साथ रिएक्शन किया गया? एच सी एल तो क्या मिला? नॉर डाईहाइड्रोटोपिरिडीन इसका फॉर्मूला क्या था? डाईहाइड्रो का C eight H fifteen N further उसको एच सी एल के साथ रिएक्ट किया गया तो क्या मिला? C seven H thirteen N ठीक है? जिसका कि फर्दर जिंक डिस्टिलेशन किया गया तो एक कंपाउंड मिलता है टू इथिल पिरिडीन ठीक है? टू इथिल पिरिडीन तो क्योंकि हमें ट्रोपिन से, ट्रोपिन की जब एच I के साथ रिएक्शन की गई, फाइनली उसका जिंक डस्ट डिस्टिलेशन किया गया तो टू इथिल पिरिडीन मिल रहा है। तो इसके बेसिस पे जो लैडनबर्ग थे, उन्होंने फिर से क्या किए, ट्रोपिन के दो स्ट्रक्चर सजेस्ट किए, ठीक है? एक तो ये और एक तो ये। एक में क्या है, नाइट्रोजन के साथ सी एच थ्री लगा हुआ है और साइड चेन में क्या है C H two C H two O H या तो नाइट्रोजन सी एच थ्री के साथ है तो ये तो पहले ही प्रूव हो गया था, और साइड चेन में क्या है C H C H three O H ठीक है। लेकिन फिर क्या हुआ, जो लैडनबर्ग के ये दोनों स्ट्रक्चर थे, इसके बाद जो मर्लिंग नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने जब ट्रोपिन का ऑक्सीडेशन किया, ठीक है, क्रोमियम ट्राइऑक्साइड के साथ, तो उन्होंने, उन्हें क्या मिला, ट्रोपिनिक, ट्रोपिनिक एसिड। तो उन्होंने उसके बेसिस पे क्या सजेस्ट किया कि जो ट्रोपिन का स्ट्रक्चर है वो ऐसा ना होके वो कुछ इस तरीके का है, मतलब जो ओ एच ग्रुप है, मतलब जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो कहाँ रहेगा, उन्होंने क्या सजेस्ट किया, वो रिंग के must be present on a ring carbon atom, ठीक है। उन्होंने क्या बोला कि जो ओ एच ग्रुप है वो जो रिंग का जो कार्बन एटम है उसके साथ प्रेजेंट है, साइड चेन में नहीं प्रेजेंट है, ठीक है। लेकिन फिर क्या, फिर क्या हुआ, फिर से जो नेक्स्ट दूसरे साइंटिस्ट आए विलस्टेटर, उन्होंने फिर से जो था ट्रोपिन का क्या किया, ऑक्सीडेशन किया वही क्रोमियम ट्राइऑक्साइड के साथ, तो उन्हें भी ट्रोपियोनोन मिला, जिसका फर्दर ऑक्सीडेशन होने के बाद क्या मिला, ट्रोपिनिक एसिड, ठीक है, जिसका उन्होंने फर्दर ऑक्सीडेशन किया in presence of sulphuric acid, तो उन्हें मिला एन मिथिल सक्सिनीमाइड। क्या मिला, एन मिथिल सक्सिनामाइड। तो इसके बेसिस पे जो है, मतलब उन्होंने क्या बोला कि जो कीटोन मिल रहा है वो कौन सा है, ट्रोपियोनोन मिल रहा है, और जो अल्कोहलिक ग्रुप है वो कि वो जो है वो कैसे रहेगा, मतलब रिंग सिस्टम में ही रहेगा। इसलिए फिर फिर इन्होंने भी लैडनबर्ग का और मर्लिंग, लैडनबर्ग का जो है स्ट्रक्चर मतलब रिजेक्ट किया और मर्लिंग के स्ट्रक्चर में उन्होंने और क्या किया, इम्प्रूव किया, और उन्होंने क्या सजेस्ट किया कि जो ट्रोपिन है उसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से रहेगा, मतलब जो ओ एच हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो कार्बन पे है पर ऐसा है, ठीक है। अब ये जो ट्रोपिन का स्ट्रक्चर है फाइनली ये किसके साथ, ये किसके बेसिस पे प्रूव किया गया, उसके ये जो फाइनली जो ट्रोपिन का स्ट्रक्चर है ये किसके बेसिस पे प्रूव किया गया, उसके डिग्रेडेशन पे, ठीक है। तो अब देखो, ठीक है, तो देखो ये जो है ट्रोपिनिक एसिड, ट्रोपिनिक एसिड इसका methyl iodide in presence of silver hydroxide जब इसको हीट किया गया तो ये वाला कंपाउंड मिला, ठीक है। Which on further treatment with C H three I G O H on heating it gives dicarboxylic acid, which on further reduction with sodium amalgam क्या दे रहा है, पिमेलिक एसिड, ठीक है, क्योंकि ट्रोपिनिक एसिड का क्या हुआ है, हॉफमन एग्जॉस्टिव मिथिलेशन। ये क्या, ये जो प्रोसेस है कौन से, हॉफमन एग्जॉस्टिव मिथिलेशन, मिथिलेशन कर रहे हैं ना हम लोग यहाँ सी एच थ्री आई के साथ, तो ये क्या पहले क्या मिल रहा है, डाइकार्बोक्सिलिक एसिड, जो कि ये अनसैचुरेटेड है, जिसको फर्दर रिडक्शन हुआ in presence of sodium amalgam, तो क्या मिला, पाइमेलिक एसिड या पिमेलिक एसिड। तो क्योंकि ट्रोपियोनिक एसिड से पिमेलिक एसिड मिल रहा है तो इस पे से क्या हम बोल सकते हैं कि जो हमारा ट्रोपिन है वो उसमें सेवन कार्बन चेन है और जो ट्रोपियोनोन है वो भी क्या है, it is a tropionone is also a compound of compound that contain seven carbon ring, ठीक है। अब उसके बाद जो है फाइनली स्ट्रक्चर ऑफ ट्रोपिन है वो किस पे बेस उसके, ठीक है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं इस सब के बेसिस पे कि जो हमारा ट्रोपिन का स्ट्रक्चर है वो कौन सा है, ये वाला है, ठीक है। ट्रोपिन का स्ट्रक्चर वो कौन सा है, ये वाला है, ठीक है। अब फाइनली हमें क्या देखना है, सिंथेसिस ऑफ atropine. तो हमें क्योंकि ट्रोपियोनिक एसिड का फॉर्मूला हमने देखा है, मतलब ट्रोपियोनिक एसिड का फॉर्मूला जो सजेस्ट किया था वो देखा और atropine का भी फॉर्मूला पता है, तो ठीक है। तो जब ये वो ट्रोपियोनिक एसिड और जो है आपका ट्रोपिन, जब इन दोनों को हीट किया गया in presence of H C L, तो कुछ इस तरीके का कंपाउंड मिला, ठीक है, जो कि क्या पाया गया, जो कि क्या है atropine. क्योंकि ट्रोपिन और ट्रोपियोनिक एसिड को हीट करेंगे और वो atropine दे रहा है, तो इस पे से भी क्या प्रूव हो गया कि जो हमने ट्रोपिन और ट्रोपिक एसिड का फॉर्मूला सजेस्ट किया है वो क्या है, करेक्ट है, ठीक है। तो ये हमारा आप बोल सकते हो सिंथेसिस ऑफ atropine है। मीन्स क्योंकि बाकी हमने ट्रोपिक पहले क्या देखा, हमने ट्रोपिक एसिड का देखा, फिर उसके बाद ट्रोपिन का देखा, तो उन दोनों को यूज़ करके atropine मिल रहा है। इस it means कि हमारा जो सजेशन है या जो हमने सजेस्ट किए थे वो स्ट्रक्चर भी बराबर है और ये हमारा पूरा क्या है अभी, ये आपका हो गया पूरा atropine, ठीक है। atropine का स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन और ये उसका सिंथेसिस।